ये स्री अतीक अमद भूतपूर सांसद भूतपूर विधायक और स्री खालिल अजीम असरफ आज तलब होकर के नियायले के समक्ष आये थे सरफ्थम मैंने ये तर्क प्रस्तुत किया फिदो सरसर का जो आपने तलबी वारंड भेजा वो अधिकार छेत्र के परे भेजा इसलिए उस आदेश को आपको वापस लेना चाहिए विकल्ब मैंने ये प्रार्थना किया कि इनके विरुद कोई साक्ष नहीं है इसलिए इनको रिमांड न किया जाए उसके बाद उन्होंने आदेश किया कि चौदा दिन की नियाई के विरक्षा में इन दोनों आजमियों को निर्द किया जाएगा तदो परांत जो पुलिस की और से अभियोजन पक्ष की और से पुलिस अभिरक्षा में दिये जाने का आविदन पत्र दिया गया था उसका जबरजस्त भी रोज मैंने किया और अभ्योजन पक्ष की ओर से ये कहा गया कि एक वो अभ्यूक्ट हैं उनके पास असलहे हैं वो कहा हैं उनकी लोकेशन क्या है इसका पता इन लोगों से करना है चो हमने कहा कि असद जिसके लिए ये कह रहे हैं उसकी पुलिस मुटभेड में हत्या कर दी गई है एक दूसरा था उसके साथ गुलाम उसकी विहत्या कर दी गई है तो अब उन से उनके बारे में पूछने का कोई आउचित नहीं होता है दूसरी चीज मैंने कहा कि ये लोग सन करीब 29 से साबर मती जेल में और 20 से बरेली जेल में निरुद्धा है ऐसी दसा ऐसी परिस्तिती में इनके ब 120 भी भारतिय दन्र सहिता का आरोप है भारतिय दन्र सहिता के 120 भी के आरोप के लिए दो मस्तिसकों का मिलान होना प्रदेशात्मक उबंधा है जिसका ये पुलिस अधिकारी गण नहीं साबित कर पाए है इसलिए कि हम साबर मती जेल में थे और एक बरेली जेल में थे तो उ नमबर दूसरी चीट टेलीफोन की बात जो है वह ग्राह नहीं होती है हमने टेलीफोन किया क्या किया क्या नहीं किया इसका कोई साक्षन नहीं है दूसरी इस्थिती परिस्थिती मैंने ये कहा कि कोई भी जेल अधिकारी के बिरुद फोन के बिरुद है या जेल में कोई अब जो यह कह रहे थे कि लड़का कहा है क्या है उसका भी सवाल नहीं पूरता है इसलिए आवेजन पत्र निरस्त किया जाना चाहिए आदेश सुरक्षित कर लिया है अब थोड़ी देर में वादेश सुना सकते है अज़ा चाहू बात और दी चक्कर खा कर गिर गया रोने ल नियाले कक्ष के अंदर था पानी के बाटल फेकी गई है जूता और चपल फेका गया है मगर वो पुलिस अधिकारी गण जो थे जो उनके साथ में आये थे एक मैंने और भी प्रात्मिक आपक्ति उठाई थी कि अश्रप को हटकड़ी में और उनको रसी में बांद करके ले जाया जाएगा जेल से और ना नियाले से जेल भेजा जाएगा हंतकरी में मानवा धिकार का उलंगान है यह है और मानना की गई है पुलिस अधिकारी हो द्वारा है मेरे समझ ऐसा किया गया है इसका आप संग्यान गराण कर लिए मेक दम से असभ्यता का और अबैधानिक्ता का अपने आप में पुष्ट परमार है अभ इसमें क्या होगा आदेश यह होगा कि जब आये यह उसके बाद अभी तो अभ्युक्त करना आ रहे हैं आएंगे जब आरोब पत्र प्रिसित करेंगे तब उसके बाद इसका विचारण होगा अब ये कहां रखा जाएगा कहीं नहां कहां नहीं रखा जाएगा ये तो उनके आदेश पर निर्भर करेगा हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद